जब से झारखंड में हेमंत सोरेन की सरकार बनी है, तब से लगातार गौ तस्करी की बेतहाशा वृद्धि हुई है। सरकार में बैठे हुए सत्ताधारी दल का पूरी तरह से संरक्षण और समर्थन है और जिसके कारण कानून व्यवस्था पूरी चरमराई हुई है और तुपुदाना की घटना जंगल राज की ओर बढ़ता हुआ एक उदाहरण है। और मैं सरकार को चेतावनी देना चाहता हूँ कि गौ तस्करी पर रोक लगाए, अन्यथा जनता की कोप भाजन के लिए आप तैयार हो जाइए।
आज बुधवार की सुबह तीन बजे जिस तरीके की घटना हुई है और एक महिला, आदिवासी महिला दारोगा की जो वाहन से कुचल करके हत्या जिस तरीके से अपराधियों ने कर दी है, गौ तस्करों ने, ये बहुत ही हृदय विदारक घटना है और इसकी हम लोग बेहद निंदा करते हैं। और तीन जिलों की पुलिस, रांची, खूंटी और सिमडेगा की पुलिस मिल करके एक गौ तस्कर को नहीं पकड़ पाई तो इससे हम लोग जान सकते हैं कि राज्य में विधि व्यवस्था की क्या स्थिति है और पुलिस प्रशासन की कितनी मुस्तैदी है और कितनी सक्रियता है, इससे इसकी पोल खुलती है। और निश्चित रूप से पार्टी की तरफ से मैं व्यक्तिगत रूप से डीजी पुलिस को पत्राचार भी करूंगा कि रात में कम से कम जो रात्रि का समय है उसमें महिला दारोगा जो है उनको गश्ती पर ना लगाया जाए और विशेषकर जो उच्च पथ हैं या स्टेट हाईवे हैं वैसे जगहों पर उनकी प्रतिनियुक्ति ना की जाए, ऐसा मेरा अनुरोध रहेगा उनसे। और पहले भी कई ऐसे मौके आए हैं जब गौ तस्करी को लेकर के व्यक्तिगत रूप से भी पुलिस को सूचना दी है हम लोगों ने, और जो प्रतिबंधित पशु हैं उनकी तस्करी और कुर्बानी सबको लेकर के देश में कानून है उसका सभी को पालन करना चाहिए। और ये जो घटना हुई है उसकी पुनरावृत्ति ना हो, उसको लेकर के जो है पुलिस प्रशासन को भी सचेत होने की आवश्यकता है। और मैं फिर से अपनी मांग को दोहरा रहा हूँ पार्टी की तरफ से कि जो महिला दारोगा हैं या जो महिला पुलिसकर्मी हैं उनको रात में कम से कम ड्यूटी ना दी जाए, और ड्यूटी अगर दे भी तो इस बात का ख्याल ज़रूर रखें कि हाईवे में नेशनल हो चाहे स्टेट हाईवे हो उसमें उनकी ड्यूटी से परहेज करना चाहिए पुलिस को।
क्या यह माना जाए कि रात रात के समय में नेशनल हाईवे पे माफियाओं का, तस्करों का कब्जा हो जा रहा है?
नहीं, देखिए, निश्चित रूप से रात का जो समय होता है, रात के समय में तमाम जो इलीगल काम होते हैं वो रात के समय में होता है, चाहे वो गौ तस्करी का हो, चाहे वो माइनिंग से रिलेटेड हो या अन्य भी किसी भी तरीके की जो बात होती है वो रात के समय में जो है ओपन स्पेस मिल जाता है और अपराधी और असामाजिक तत्व उसका फ़ायदा उठाते हैं, तस्कर लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं। और पुलिस प्रशासन के लोग आप देखते होंगे कि जो है गाड़ी में उनको गाड़ी मिली हुई है उसमें सोते रहते हैं, एक आध व्यक्ति जगा हुआ रहता है, बाकी सब सारे सोते रहते हैं। और पुलिस प्रशासन को कोई बहुत ज़्यादा मतलब होता नहीं है, पेट्रोलिंग के नाम पर, गश्ती के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति की जाती है। तो इन सब चीज़ों में सुधार की आवश्यकता है। और रांची में अभी कल परसों ही नए सीनियर एसपी ज्वाइन किए हैं, तो मुझे पूर्ण आशा है कि उनके नेतृत्व में रांची में बेहतर पुलिसिंग व्यवस्था होगी। और डीजी साहब को भी देखना चाहिए कि पूरे राज्य स्तर पर ये कैसे बेहतर हो, इसके लिए उनको सोचना चाहिए।